नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel target with Goswami पर। तो दोस्तों ssc की एक बहुत बड़ी वैकेंसी निकल कर सामने आई है, जो कि SSC CHSL, जो कि काफ़ी ज़्यादा बच्चे इसका इंतज़ार कर रहे थे। तो ये दोस्तों फाइनली आ ही चुकी है, नोटिफिकेशन इसका आ गया है। तो दोस्तों इसमें कितनी पोस्ट है, कितनी एज लिमिट है, क्या क्राइटेरिया है और इसका सिलेबस काफ़ी ज़्यादा चेंज हुआ है दोस्तों सिलेबस में, ठीक है। अब तो दोस्तों ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा कंप्लीट ज़रूर देखिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि जो भी वैकेंसी आती है हम उसकी नोटिफिकेशन आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो दोस्तों वैकेंसी की बात की जाए इसमें तो कुल पद इसमें चार हज़ार हैं, चार हज़ार पाँच सौ पद इसमें ssc ने इसमें निकाले हैं सीएचएसएल में, ठीक है, जो कि मेल और फीमेल के लिए दोनों के लिए है। मेल और फीमेल टोटल पोस्ट कितनी है, चार हज़ार पाँच सौ। और फीमेल्स के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी वैकेंसी है और दस से चार वाली वैकेंसी है फाइनली। तो दोस्तों फॉर्म ज़रूर डालिएगा, लास्ट डेट का इंतज़ार मत करिएगा, है ना। अप्लाई डेट की बात करें दोस्तों तो छः दिसंबर से चार जनवरी दो हज़ार तेईस तक आप फॉर्म इसमें डाल सकते हैं। तो दोस्तों इसका फॉर्म डालने स्टार्ट हो चुके हैं लगभग, और आप इसका फॉर्म डाल दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि दोस्तों बीच बीच में सर्वर का भी काफ़ी इशू रहता है, तो जितनी जल्दी हो सके दोस्तों अपना फॉर्म फिल कर दीजिएगा। करेक्शन की बात करते हैं दोस्तों तो इसमें नौ से दस जनवरी दो हज़ार तेईस तक आप अगर कोई त्रुटि होती है तो इसमें करेक्शन कर सकते हैं, है ना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बहुत बार होता है कि फॉर्म में करेक्शन करवाना पड़ता है। तो दोस्तों नौ और से दस जनवरी दो हज़ार तेईस तक आप इसमें करेक्शन करवा सकते हैं। सीबीटी एग्ज़ाम डेट की बात की जाए दोस्तों तो फरवरी मार्च में इसका एग्ज़ाम आना है, फरवरी मार्च में इसका एग्ज़ाम होना तय है, ये आपको याद रखना है। तो दोस्तों तैयारी इस हिसाब से करिएगा, क्योंकि लगभग लगभग आपके पास दो से तीन महीने हैं, ठीक है, तीन मंथ में आपका एग्ज़ाम आने वाला है। तो दोस्तों तैयारी जमकर कीजिएगा, ठीक है। फीस की बात की जाए दोस्तों इसमें तो जनरल, ओबीसी या सीडब्ल्यूएस के लिए इसमें सौ रुपये हैं और एससी और एसटी के लिए इसमें निःशुल्क है। तो आपको फॉर्म ज़रूर डालना है, ठीक है। जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये है, एसटी और एससी के लिए इसमें सौ रुपये, ज़ीरो रुपये इसमें फ़ीस है। एज लिमिट की बात की जाए तो ये एज लिमिट कब से काउंट करेगा, तो एक जनवरी दो हज़ार बाईस से। एज लिमिट आपकी कब तक काउंट होगी, एक जनवरी दो हज़ार बाईस तक। और एज इसमें कब से कब तक की है दोस्तों, तो अट्ठारह से सत्ताईस साल तक की है। ओबीसी को इसमें तीन साल की छूट है और, और एसटी को पाँच साल की, एसटी एसटी वालों को पाँच साल तक इसमें छूट है।
ठीक है। तो वैकेंसी इसकी बात कर लेते हैं दोस्तों, और ये है कहाँ, बारहवीं पास वाले फॉर्म इसमें डाल सकते हैं, टेंथ प्लस टू, ठीक है। पोस्ट की बात की जाए तो इसमें साथियों पोस्ट कौन कौन सी है, लोअर डिवीज़न क्लर्क यानी एलडीसी, लोअर डिवीज़न क्लर्क की वैकेंसी है दोस्तों। जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट की वैकेंसी यानी जे एस एम जिसे हम कहते हैं, तो ये दोनों वैकेंसियाँ हैं, ठीक है। और एक है डाटा एंट्री ऑपरेटर यानी डी ई ओ, ठीक है। तो ये भी दसवीं से है, तो आप दोनों में फॉर्म डाल सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जो अच्छा लगे आपको उसमें फॉर्म डालिएगा। और सिलेक्शन प्रोसेस की बात की जाए दोस्तों तो टी आर वन पहले एग्ज़ाम होगा, टी आर वन, फिर आपका एग्ज़ाम होगा टी आर टू, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे आपके। तो इस तरीके से इसका सिलेक्शन प्रोसेस है। सैलरी की बात की जाए दोस्तों तो एल डी सी और जे एस ए की सैलरी है दोस्तों उन्नीस हज़ार नौ सौ से लगाकर तिरसठ हज़ार तीन सौ तक। तो काफ़ी अच्छा, अच्छी, अच्छी सैलरी है दोस्तों इसमें भी, उन्नीस हज़ार नौ सौ से लगाकर तिरसठ हज़ार तीन सौ तक इसमें सैलरी है। आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा है, जो कि पी ए एस ए में पच्चीस हज़ार से ऊपर सैलरी है दोस्तों, ठीक है। और डी ई ओ की बात की जाए दोस्तों तो उनतीस हज़ार दो सौ से लगाकर बानवे हज़ार तीन सौ तक इसमें सैलरी है। सिलेबस इसमें दो तरीके से है, टी आर वन होगा फिर टी आर टू होगा आपका एग्ज़ाम, ठीक है। और नेगेटिव, नेगेटिव मार्क इसमें पॉइंट फाइव ज़ीरो होगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। सिलेबस की बात की जाए सी बी टी बेस होगा। सिलेबस में दोस्तों दो सेक्शन में आपके पेपर होंगे, एक टी आर वन और एक टी आर टू, ठीक है। तो फर्स्ट वाले में देखेंगे आपका टोटल दो सौ, दो सौ मार्क्स का आपका एग्ज़ाम रहेगा, ठीक है। कितने मार्क्स का रहेगा, दो सौ मार्क्स का आपका एग्ज़ाम रहेगा, ये आपको याद रखना है। और सौ क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम में रहेंगे। कितने क्वेश्चंस रहेंगे दोस्तों, सौ क्वेश्चन आपके मार्क में रहेंगे और एक क्वेश्चन दो मार्क्स का रहेगा, जिसमें जनरल इंग्लिश पूछी जाएगी आपसे, बेसिक नॉलेज इंग्लिश है ना। तो दोस्तों ये पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे जो कि पचास नंबर के रहेंगे। और रीजनिंग आपसे पूछी जाएगी जनरल इंटेलिजेंस, जो कि दोस्तों पच्चीस क्वेश्चन इसके रहेंगे, वो भी पचास मार्क्स के रहेंगे, ठीक है। और मैथमेटिक्स पूछी जाएगी दोस्तों इसमें आपसे पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे, वो भी पचास नंबर के रहेंगे। और जनरल अवेयरनेस जी के जी एस इसमें आएगा दोस्तों, वो भी पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे पचास मार्क्स के। अब दोस्तों इसमें समय की बात की जाए तो आपको एक घंटा इसमें दिया जाएगा और एक घंटे में आपको सौ क्वेश्चन मिलेंगे जो कि दो सौ मार्क्स के रहेंगे। तो ये है टी आर वन का सिलेबस। अब हम देखेंगे टी आर टू का, ठीक है। टी आर टू में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा चेंजेस किया है ssc ने, इसमें काफ़ी ज़्यादा चेंजेस किया है, तो इसको ध्यान से समझिएगा। जो टी आर टू होगा दोस्तों उसमें दो सेक्शन में आपके पेपर होंगे, फर्स्ट होगा और एक दूसरा सेकंड सेक्शन होगा, ठीक है। फर्स्ट सेशन में देखेंगे हम तो यहाँ से आपको मैथमेटिक पूछी जाएगी और रीजनिंग पूछी जाएगी, ठीक है। मैथमेटिक और रीजनिंग, इसमें कुल तीस नंबर की मैथमेटिक रहेगी और तीस नंबर की रीजनिंग रहेगी, ठीक है। तीस नंबर की मैथमेटिक रहेगी, तीस नंबर की रीजनिंग रहेगी, यानी कुल साठ क्वेश्चन आपके रहेंगे। और यहाँ पर एक क्वेश्चन दोस्तों तीन नंबर का रहेगा, यानी आपके साठ क्वेश्चन हैं, एक क्वेश्चन तीन मार्क का रहेगा, तो टोटल एक सौ अस्सी नंबर के आपके ये रहने वाले हैं और आपको इसके लिए एक घंटा दिया जाएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। एक घंटा आपको पूरे सेक्शन वन और सेक्शन टू के लिए दिया जाएगा, ठीक है। सेकंड सेशन में दोस्तों इंग्लिश आपसे पूछी जाएगी, जीके और जीएस पूछा जाएगा, ठीक है। जो कि इंग्लिश आपकी रहेगी दोस्तों इसमें बीस नंबर की और जीके जीएस रहेगा दोस्तों इसमें, सॉरी इंग्लिश रहेगी आपकी चालीस नंबर की और जीके और जीएस रहेगा दोस्तों बीस नंबर का, ठीक है। यानी यहाँ से भी कुल आपसे साठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो भी साठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तीन नंबर के रहेंगे, तो टोटल एक सौ अस्सी नंबर का यहाँ से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना है, ओके। और इसके लिए भी आपको टोटल एक घंटा मिलेगा सेक्शन वन और सेशन टू के लिए। सेशन थ्री में दोस्तों आपका आएगा कंप्यूटर, ठीक है। कंप्यूटर नॉलेज जो कि आपसे पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो भी तीन, तीन नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा, तो उसके लिए आपको पैंतालीस पैंतालीस मार्क्स यहाँ से आपसे पूछे जाएंगे और जो कि दोस्तों इसमें भी एक क्वेश्चन तीन नंबर का रहने वाला है और इसके लिए आपको पंद्रह मिनट का टाइम एक्स्ट्रा दिया जाएगा। यानी इन तीनों के लिए आपको समय मिलेगा साथियों दो घंटे पंद्रह मिनट का, ठीक है। दो घंटे पंद्रह मिनट का आपको ये समय मिलेगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, समय का यूज़ आपको वहाँ पर बहुत सोच समझ कर करना है, ठीक है। आपके पास कितने क्वेश्चन हो जाएंगे दोस्तों, ये आपके पास हो जाएंगे, है ना, तो आपको ज़रूर इसका पढ़कर जाना है, ठीक। आगे बढ़ेंगे, दूसरा एक सेशन होगा आपका जो कि सेशन थर्ड है ना, इसमें आपसे पूछी जाएगी स्किल टेस्ट, यानी टाइपिंग टेस्ट आपसे पूछा जाएगा। यहाँ पर स्किल टेस्ट आएगा डीओ के लिए और टाइपिंग आएगी दोस्तों एलडीसी और जेएसए के लिए। आपको यहाँ भी पंद्रह मिनट दिया जाएगा और एलडीसी के लिए भी आपको दस मिनट का समय दिया जाएगा। यहाँ पर आप हिंदी और इंग्लिश दोनों की टाइपिंग पूछी जाएगी, तो आप टाइपिंग की प्रैक्टिस अभी से कर दीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में आया होगा, है ना। तो और इसमें माइनस मार्किंग भी रहेगी दोस्तों। आपका टोटल जो फाइनल रिजल्ट बनेगा वो इसके ऊपर बनेगा, ठीक है। तो आपको ये मैनेजमेंट आपको ज़रूर करना है, ठीक है। Arithmetic, reasoning, English, general, general awareness, GK GS और कंप्यूटर नॉलेज। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपको ज़रूर पढ़ना है, इन्हीं पे आपको मेन फोकस होना चाहिए। लास्ट में आपसे टाइपिंग भी कर, पूछी जाएगी, तो आपको टाइपिंग भी अभी से कंप्लीट कर देनी है, ठीक है। तो दोस्तों ये रही आज की हमारी वीडियो। अगर उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।